Hello everyone, circle of education welcomes you. हम वोकैब की सीरीज़ कर रहे हैं और इस सीरीज़ की ये सिक्स्थ वीडियो है, जिसमें अभी हम कर रहे हैं टाइप्स ऑफ डॉक्टर्स और उन डॉक्टर्स को जो है हम डिटेल में कर रहे हैं, साथ ही उस रूट वर्ड से जो नए वर्ड्स बनते हैं वो सीखते हुए चल रहे हैं। तो आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो टाइप्स ऑफ डॉक्टर्स में हमने डर्मेटोलॉजिस्ट भी पढ़ा था। तो डर्मेटोलॉजिस्ट कैसे डॉक्टर होते हैं? जो स्किन को ट्रीट करते हैं, त्वचा रोग विशेषज्ञ इनको बोला जाता है। डर्मेटोलॉजिस्ट जो वर्ड है वो तीन वर्ड से मिलकर के बना है। डर्मा, जिसका मतलब होता है स्किन, ये एक ग्रीक रूट है। लोगोस, जिसका मतलब होता है स्टडी, साइंटिफिक स्टडी कह सकते हैं हम। और इस्ट लगा है तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि जहाँ पे भी I S T या फिर ईशियन वाला सफिक्स होगा, इसका मतलब होगा एक्सपर्ट। तो यानी ऐसा डॉक्टर जो कि स्किन को ट्रीट करने में एक्सपर्ट हो, उसको हम बोलते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट। अब इसी वर्ड से काफ़ी सारे वर्ड बनते हैं, चलिए देखते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा हाइपोडर्मिक। अब जहाँ पे भी डर्मा, डर्मिक जैसे वर्ड यूज़ होंगे वहाँ पे हमको एक चीज़ क्लियर करके चलना है कि ये स्किन से रिलेटेड है। और यहाँ पे जो हाइपो वर्ड है इसका मतलब है अंडर। तो हाइपोडर्मिक क्या है? एक ऐसी नीडल है, इंजेक्शन है जो कि क्या करती है, स्किन के अंदर जाती है, पेनिट्रेट करती है। नेक्स्ट वर्ड है एपिडर्मिक। एपिडर्मिस क्या है? तो डर्मा का मतलब तो स्किन ही हुआ, एपी का यहाँ पे मतलब होता है आउटर। तो यानी स्किन की सबसे बाहरी जो लेयर होती है, जो परत होती है, उसको हम बोलते हैं epidermis, outer most layer of skin. Next word है टेक्सीडर्मिस। टैक्सी का मतलब होता है अरेंजमेंट, डर्मा का मतलब होता है स्किन, और इस्ट लगा है तो इसका मतलब स्पेशलिस्ट होगा इसमें। तो टैक्सीडर्मिस्ट कौन होते हैं? Who uses skin of dead animals for decoration, यानी ऐसे लोग जो कि डेड एनिमल्स जो होते हैं, जो मरे हुए जानवर होते हैं, उनके स्किन को डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं, उसको हम बोलते हैं टैक्सीडर्मिस्ट। और इस बिजनेस को बोलते हैं टैक्सीडर्मी, इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। तो ऐसा बिजनेस जहाँ पे चमड़े का काम हो रहा है, जहाँ पे जो डेड एनिमल्स हैं उनके चमड़े को यूज़ किया जा रहा है डेकोरेशन के लिए, तो उस बिजनेस को हम क्या कहेंगे? टैक्सीडर्मी। और जो उस बिजनेस को कर रहा है उसको हम बोलेंगे टैक्सीडर्मिस्ट। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है पाकेडर्म। इसका मतलब होता है ऐसा जानवर जिसकी स्किन जो है बहुत ज़्यादा थिक होती है, बहुत ही मोटी चमड़ी वाले जो जानवर होते हैं उनको हम बोलते हैं पैकेडर्म। अब ये मोटी चमड़ी वाले जानवर सुन कर के आप अपने किसी फ्रेंड को रोस्ट मत करने लगना, ये जानवरों के लिए ही है। तो कौन से होते हैं ऐसे जानवर?
एलिफेंट हो गए, राइनो हो गए, हिपोपोटामस हो गए, तो ये सब जो जानवर होते हैं इनकी जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा थिक होती है और इसीलिए इनको पैकेडर्म बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डर्मेटिटिस। इसका मतलब होता है आपको स्किन से रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन है तो उसको हम क्या बोलेंगे, डर्मेटिटिस। तो ये तो हुए वर्ड डर्मेटोलॉजिस्ट से रिलेटेड। चलिए मूव करते हैं अब हम दूसरे वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है ऑप्थल्मोलॉजिस्ट। इसको पढ़ने का तरीका भी ऐसे ही है। पहले आप बोलेंगे ऑप्थल्मोलॉजिस्ट। ये किस चीज़ के डॉक्टर होते हैं? नेत्र रोग विशेषज्ञ। और ये जो वर्ड है ऑप्थल्मोलॉजिस्ट, ये मिलकर के बना है ऑप्थल्मोस, जो कि ग्रीक रूट है, जिसका मतलब होता है आई, लोगोस जिसका मतलब होता है स्टडी, और सफिक्स जुड़ा है आईएसटी वाला, विच मीन्स एक्सपर्ट, यानी ऐसा डॉक्टर जो कि आँखों के किसी भी रोग को ठीक करने में एक्सपर्ट हो। अब इसी से कुछ वर्ड बनते हैं, चलिए देखते हैं। ऑक्यूलिस्ट लैटिन है ये, इसका जो रूट है वो है ऑक्यूलस, जिसका मतलब होता है आई। नेक्स्ट वर्ड है मोनोकल। मोनो का मतलब होता है एक और इसका मतलब होता है a lens for one eye, जिसकी एक आंखों पे जो लेंस लगाया जाता है उसको बोलते हैं मोनोकल। नेक्स्ट वर्ड है बाइनोकुलर्स। जहाँ पे भी बाय वर्ड आ जाता है इसका मतलब होता है टू, तो बाइनोकुलर्स का मतलब होता है field glasses that increase the range of two eyes, यानी ऐसे ग्लासेस, ऐसे चश्मे जो आँखों की देखने की जो क्षमता होती है, जो रेंज होती है, उसको बढ़ा देते हैं, उसको हम बोलते हैं बाइनोकुलर्स। नेक्स्ट वर्ड है ऑप्टोमेट्रिस्ट्स या फिर ऑप्टिशियन। ये कौन होते हैं? ये जो होते हैं चेक करते हैं कि आपकी आंखों में कोई दिक्कत है कि नहीं और फिर प्रिस्क्राइब करते हैं आपको ग्लासेस। ये बेसिकली फिजिशियन नहीं होते हैं जो आपकी आंखों में जो रोग हो जाते हैं उनकी सर्जरी नहीं करते हैं। ये खाली आपका जो विज़न होता है उसको मेज़र करके आपको कौन सा चश्मा लगेगा, कौन से नंबर का लगेगा, ये चीज़ें ये लोग बताते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.